हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग GST लॉ में Special Audit का जो प्रोविज़न है उसको डिस्कशन करेंगे। इनकम टैक्स एक्ट में भी जो Special Audit का प्रावधान है, GST में भी लगभग सेम थीम को मेंटेन करके ये सेक्शन 66 को बनाया गया है। हम जानते हैं कि सेक्शन 65 जो है वो डिपार्टमेंटल ऑडिट ऑफ GST को डील करते हैं, तो उसका अगला ही सेक्शन आ जाता है सेक्शन 66 जो Special Audit को डील करते हैं। इस सेक्शन में बताया गया है कि डिपार्टमेंट का कोई भी ऑफिसर जिसका रैंक कम से कम एसी लेवल का है, वो अगर चाहे तो कमिश्नर से प्रायर अप्रूवल लेके कोई भी एसएससी का Special Audit कराने का इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। अब आपको ये चीज़ ध्यान में देना होगा कि जब भी कोई स्क्रूटनी, इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, उसी टाइम एसी को प्रायर अप्रूवल लेने होंगे कमिश्नर से। अब आपको यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करने है और उस चीज़ को मैंने येलो कलर की हाईलाइट से मार्किंग किया है। इसमें बताया जाता है कि ऐसा नहीं कि इस एसी के पास ये पावर दे दिया गया कि वो चाहे तो कमिश्नर से प्रायर अप्रूवल लेके किसी का भी Special Audit करा सकते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो अपनी पावर का गलत इस्तेमाल करें। इसके लिए इस चीज़ को बताया गया है कि अगर एसी को महसूस हुआ कि ये सारा कंडीशन सेटिस्फाई हो जा रहा है, तभी वो कमिश्नर से प्रायर अप्रूवल लेंगे। अब देखते हैं कौन-कौन सा सिचुएशन है जहाँ पे उसको सेटिस्फाई करना ज़रूरी है, तभी जाके वो Special Audit का इंस्ट्रक्शन देंगे। पहला चीज़ है कि अगर उनको लगा कि एसएससी का जो बिजनेस है उसका नेचर बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, या तो उसका जो एक्टिविटी है वो डिपार्टमेंट को यानी रेवेन्यू डिपार्टमेंट के इंटरेस्ट को हैम्पर कर रहा है, या फिर ऐसा उनको महसूस हुआ कि जो वैल्यू एसएससी ने डिक्लेयर किया वो वैल्यू सही तरीके से असेसमेंट उसका नहीं हुआ है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो यानी जो एसएससी है उसने ज़्यादा क्रेडिट ले लिया, जो नॉर्मल लिमिट में था उसे ज़्यादा क्रेडिट अवेल कर लिया। तो मेरा कहने का मतलब है कि अगर उसको ऐसा महसूस हुआ कि there is sufficient ground, तभी जाके वो कमिश्नर से अप्रूवल लेके Special Audit का इंस्ट्रक्शन देंगे। अब जब Special Audit का इंस्ट्रक्शन देंगे तब ऑब्वियस चीज़ है कि वो एसएससी से बुक्स ऑफ अकाउंट जो है वो मंगाएंगे। पर यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है कि क्या Special Audit खुद करेंगे या दूसरे किसी से करवाएंगे। इसका आंसर है पॉइंट नंबर 2 में। यहाँ पे बताया जाता है कोई भी प्रैक्टिसिंग सीए और सीएमए जिसके पास सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस है उन्हीं से Special Audit कराने होंगे। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आ रहा है कि क्या कोई भी सीए और सीडब्ल्यूए और सीएमए इन प्रैक्टिस से Special Audit कराने से ही काम हो जाएगा? इसका आंसर है नहीं, वो सीए और सीएमए से ही ऑडिट कराने होंगे जो कमिश्नर से नॉमिनेटेड हैं। प्रैक्टिसिंग सीए और सीएमए को 90 डेज के अंदर ये जो Special Audit का काम है उसको कंप्लीट करना पड़ता है, और अगर किसी वजह से 90 डेज के अंदर वो कर नहीं पाते तो वो फर्दर एक्सटेंशन मांगेंगे 90 डेज का, यानी कि कुल 180 डेज के अंदर उनको अपना ऑडिट जो है वो कंप्लीट करके उसका रिपोर्ट एसी को सौंपना है।
अब यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि इसी जगह पे जो एसएससी है वो आर्गू करता है कि मेरा ऑलरेडी ऑडिट हो चुका है, मेरा दूसरे कोई प्रोविजन में ऑडिट हो चुका है, तो मैं फिर से Special Audit नहीं कराऊंगा। हो सकता है कि वो क्लाइंट आके या जो एसएससी है वो आके डिपार्टमेंट को बोले कि मेरे इनकम टैक्स एक्ट में Special Audit हो चुका है तो मैं GST लॉ में Special Audit नहीं करवाऊंगा। तो इसलिए इस क्लॉज को एक्सक्लूसिवली ये पावर दिया गया है कि भले ही दूसरे कोई सेक्शन में, दूसरे कोई लॉ में उसका ऑडिट हुआ है, इसका Special Audit हुआ है, फिर भी अगर डिपार्टमेंट को लगा कि उनको GST लॉ के तहत Special Audit कराने होंगे तो होंगे ही। देखिए, इसलिए पॉइंट नंबर थ्री में नॉट विद स्टैंडिंग का जो क्लॉज है उसको इंसर्ट किया गया है और यहाँ पे बताया जाता है the provision of subsection one shall have effect notwithstanding that the accounts of the registered person have been audited under any other provision of this act or any other law for the time being in force. अब यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है कि क्या एसएससी को हियरिंग का अपॉर्चुनिटी मिलेगा? इसका आंसर है बिल्कुल मिलेगा। The registered person shall be given an opportunity of being heard. अब ये Special Audit का जो खर्चा है वो खर्चा कौन बियर करेगा? डिपार्टमेंट बियर करेगा या एसएससी यानी जो टैक्स पेयर है वो बियर करेगा? इसका आंसर है कि इसका जो एक्सपेंडिचर है यानी जो ऑडिटर का रेमुनरेशन है वो कमिश्नर डिटरमिन करेंगे और कमिश्नर ही पे करेंगे, यानी ये GST डिपार्टमेंट का ही खर्चा है। इसके लिए एसएससी या टैक्स पेयर को कोई भी एक्स्ट्रा खर्चे उठाने का ज़रूरत नहीं है। अब Special Audit रिपोर्ट आने के बाद अगर ऐसा देखा जाए कि कोई भी ऐसा अमाउंट जो है वो पेएबल नहीं है, यानी कि जो है अगर एसएससी का जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो है वो सही तरीके से बनाया गया तब ठीक है। अगर ऐसा देखा जाए कि नहीं, Special Audit करा के कुछ एडवर्स रिपोर्ट आया, यानी कि देखा जा रहा है कि कुछ टैक्स वो पे नहीं किया या फिर टैक्स शॉर्ट पे किया या फिर ज़्यादा ज़्यादा रिफंड ले लिया, जिसको हम लोग कहते हैं एरोनियस रिफंड, और ऐसा भी हो सकता है कि एक्सेस आईटीसी क्लेम्ड, अगर ये सारा सिचुएशन हुआ तब प्रॉपर ऑफिसर जो है वो सेक्शन 73 और 74 का जो प्रोसेस प्रोसीडिंग है वो इनिशिएट कर सकते हैं। हम लोग जानते हैं कि सेक्शन 73 74 जो है उसमें सेक्शन 73 डील करते हैं अदर देन फ्रॉड और सेक्शन 74 डील करते हैं फ्रॉड, और ये फ्रॉड और अदर देन फ्रॉड दोनों ही कुछ स्पेसिफिक केसेस में होते हैं, जैसे कि आईटीसी एक्सेस क्लेम्ड या मान लीजिए tax not paid, short paid, erroneously refunded. तो अगर टैक्स से जुड़ा हुआ कोई भी अगर आपका फ्रॉड रिलेटेड हो या अदर देन फ्रॉड रिलेटेड हो, तो जहाँ पे सेक्शन 73 और सेक्शन 74 अप्लाई हो जाते हैं उसका प्रोसीडिंग अगर चाहे तो प्रॉपर ऑफिसर यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope कि सेक्शन 66 जो है Special Audit का प्रोविज़न वो मैंने बहुत ही लूसिड तरीके से आपको समझाया। अगर आपको इस वीडियो को अच्छा लगे तो आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे अप्रिशिएट कीजिए, और अगर आपको लगे कि और भी कुछ चीज़ बोलना रह गया तो उस चीज़ को भी आप ज़रूर मेंशन कीजिए। साथ साथ आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks.